हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. अभी आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि मैं आज कौन से टॉपिक के ऊपर बात करने वाली हूँ। जी हाँ, पानी फल सिंघाड़ा, यानी कि जो सिंघाड़ा होता है वो उसको हम लोग प्रेगनेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक बात बता दूँ कि प्रेगनेंसी एक ऐसा टाइम आता है जिस समय हम लोग जो भी कुछ खा रहे हैं, पी रहे हैं, उसका सीधा सीधा असर हमारे बच्चे के अंदर दिखता है। तो जो भी चीज़ें हमें खा रहे हैं, हमको ये पता होनी चाहिए कि उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या है, वो हमारे लिए सही है या नहीं सही है। कई बार तो ऐसा होता है कि जाने अनजाने हम लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जो कि शायद कहीं ना कहीं हमारे बच्चे के लिए नुकसानदायक होती है। तो आपको कुछ भी खाने के पहले एक थोड़ी सी जानकारी, ब्रीफ जानकारी ज़रूर लेनी चाहिए कि ये चीज़ें या जो भी चीज़ें हैं प्रेगनेंसी में हेल्दी हैं या नहीं हेल्दी हैं। तो इसके ऊपर मैं बात कर दूं कि अगर ये कंप्लीट मैं पानी फल सिंघाड़े की बात कर रही हूँ, ये जो पानी फल सिंघाड़ा होता है उसे हम लोग इंग्लिश में चेस्टनट भी बोलते हैं, जो कि मुझे आज ही पता चला था, इसके पहले नहीं पता था कि इसको चेस्टनट बोला जाता है। तो ये इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है जिसकी मैं बात क्या करूं। इसमें होते हैं विटामिन बी सिक्स, जो कि आपको पता है कि आपके शरीर के लिए कितने ज़्यादा हेल्दी हैं। साथ ही साथ इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपके शरीर में बहुत सारे इन्फेक्शन को भी लड़ने में मदद करता है। और इसको खाने से जो आपका डाइजेशन है वो अच्छा होता है, क्योंकि माना जाता है कि ये जो पेट का जो मसल होता है इसे खाने से थोड़ी उसमें स्ट्रेंथ आती है, जिससे कि आपकी एसिडिटी कम होती है, हार्ट बर्न कम होती है प्रेगनेंसी के दौरान, और साथ ही साथ फटीग भी कम होती है। तो सोच के देख लीजिए कि कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है। लेकिन एक और बेनिफिट बता दूं जो कि महिलाएं सोचती हैं कि वो ऐसा फ्रूट खाएं, वैसे चीज़ खाएं जैसे कि उनको टेस्ट भी मिले, साथ ही साथ उनका कोलेस्ट्रॉल भी ना बढ़े। तो सिंघाड़ा एक बहुत ही अच्छा हेल्दी ऑप्शन है, क्योंकि सिंघाड़े में होते हैं ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल, जो कि कंप्लीट एक मैजिकल फ्रूट है आपकी पूरी प्रेगनेंसी में। तो आप आराम से खा सकते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि क्वांटिटी आपको उतने ही लेना है जितना आप डाइजेस्ट कर पाइए, जितना आप इसको आसानी से खा पाइए। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी किसी भी चीज़ की अच्छी नहीं होती है। जैसे मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया है, जब भी मैं food आइटम की बात करती हूँ, एक चीज़ मैंने ज़रूर बोला है, अति सर्वत्र वर्जते। इसका मतलब किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है, तो आपको क्वांटिटी का ध्यान रखना ही चाहिए। बाकी इस फ्रूट को आप आराम से खा सकते हैं, काफ़ी हेल्दी होता है। प्रेगनेंसी में ये बहुत अच्छा होता है, आपके लिए भी, आपके बच्चे के लिए भी। होप आपको ये जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और इस मौसम में बेधड़ल्ले से सिंघाड़े मिलते हैं तो लाइए घर पे, एंजॉय करिए। चाहे आप उसे कच्चा खा सकते हैं, पका के खा सकते हैं, या उसको आटे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे भी करिए। और आटे का जो हलवा होता है, सिंघाड़े का आटे का हलवा, वो भी काफ़ी हेल्दी होता है और टेस्टी भी होता है। तो एंजॉय करिए अपने घर वालों के साथ और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और प्लीज़ शेयर तो ज़रूर कर दीजिएगा। और बाकी मेरे वीडियोज़ अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिए। Thanks for watching twins my world.